Hello everyone, Shanvi cooking point में आप सभी का स्वागत है। आज हम बनाने जा रहे हैं छेना। मिठाई बनाने के लिए हमें परफेक्ट छेना चाहिए और आज हम वही छेने का रेसिपी लेके आए हैं। तो चलिए बनाते हैं। इसके लिए मैंने लिया है 500 सौ एम एल full cream दूध। आपके पास जो दूध अवेलेबल हो आप वो ले सकते हैं। और अब हम इसको बॉईल होने के लिए रख देंगे। तब तक हम एक बाउल लेंगे और उसमें दो टेबल स्पून vinegar डालेंगे। और जितना हमें vinegar लेना है, उतना ही हमको उसमें पानी ऐड करना है। अब ये मेरा दूध बॉईल होना स्टार्ट हो गया है। जब इसमें एक बॉईल आएगा तब हम गैस की फ्लेम को ऑफ़ कर देंगे। और हम vinegar और पानी का मिक्सचर थोड़ा थोड़ा करके ऐड करेंगे। इसको कंटिन्यूसली हमको चलाते रहना है जब तक ये पूरा फट ना जाए। देखिए मेरा दूध बिल्कुल फट चुका है। इस तरह बिल्कुल ऐसा ही हमें छेना चाहिए मिठाई बनाने के लिए। अब हम इसको किसी स्ट्रेनर में छान लेंगे अच्छे से। और देखिए मेरा ये छेना तैयार हो गया है। और इसका पानी को फेंकेंगे नहीं, इसे आटा गूँथने में काम में लाएँगे। और एक घंटे के बाद देखिए मेरा छेना बन के तैयार है। मिठाई बनाने के लिए छेने का परफेक्ट होना बहुत ज़रूरी है और हमें बिल्कुल ऐसा ही परफेक्ट छेना चाहिए। Thank you for watching.